हाँ तो प्यारे बच्चों, चलिए अभी हम Jugs AndMugs के अगले पार्ट की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ सामान होता है, उनमें वाटर है, जूस है, ऑयल है, या फिर मिल्क है, या फिर आपका जो भी सामान है लिक्विड स्टेज में, उसकी हमें कैपेसिटी पता करनी है। हम एक अंदाज करते हैं कि उसकी कैपेसिटी हम लीटर में नापेंगे या मिलीलीटर में नापेंगे। तो इसीलिए कुछ ऐसे एक जनरल वे में कुछ क्वेश्चंस है, तो इसके लिए आप उत्तर आपको किस में देना है, लीटर या मिलीलीटर में। आपको पता है लीटर और मिलीलीटर में क्या रिलेशन है और कौन सी unit बड़ी है कौन सी unit छोटी है, आपने पिछले वीडियो में देख ही लिया है। One litre equals to thousand M L होता है, ये भी आप जानते हैं। अब इसके बाद हम शुरू करते हैं। जैसे सबसे पहले मेडिसिन इन एन इंजेक्शन, शुरू में ही मैंने आपको डरा दिया, जोर से इंजेक्शन लगा, सुई लगी, डर लगता है ना, पर वो इंजेक्शन में जो डॉक्टर ने या नर्स ने जो दवाई भरी है वो लीटर में भरी है या मिलीलीटर में भरी है। जाहिर है बहुत थोड़ा सा मेडिसिन रहता है तो वो क्या रहता है, मिलीलीटर में, ठीक है। Water in a pail, pail का मतलब क्या होता है, बाल्टी, जिस बाल्टी में पानी भरा हुआ है, जिसमें आप नहाने जा रहे हैं, बाल्टी बाल्टी छोटी भी हो सकती है, बड़ी भी हो सकती है। तो ये बाल्टी में जो पानी भरा हुआ है वो क्या है, इसको जनरली हम एक अंदाज करेंगे तो वो लीटर में आएगा, है ना। आपके घरों में जो भी आपकी बड़ी बाल्टी है तो उसमें आपका लीटर में आएगा, एकदम छोटी बाल्टी तो हमने नहीं देखी है। अब हनी इन अ स्पून, एक छोटा सा चम्मच है, चम्मच में आपका कितना आ जाएगा हनी, हनी यानी कि शहद, ये भी आपका आ जाएगा मिलीलीटर में आ जाएगा, ठीक है। अ कप ऑफ टी, आपने चाय पिया, किसमें पिया, मिलीलीटर में पिया। आई ड्रॉप बोतल, आई ड्रॉप बोतल तो बहुत छोटी सी होती है, ट्वेंटी एम एल तक की होती है, तो ये भी मिलीलीटर हो गया। फिर इसी तरीके से इंक इन अ पेन, आजकल तो ज़्यादातर इंक वाले पेन नहीं चलते हैं, ज़्यादातर डॉट पेन वगैरह यूज़ करते हैं लोग, लेकिन इंक पेन से भी बहुत सुंदर राइटिंग बनती है। और इंक पेन में जो इंक है वो किसमें है, एम एल में। पहले आप लोग बचपन में पढ़ते हो ना, द से दवात, दवात के अंदर स्याही रहती है और उस स्याही में वो किस में रहती है, मिलीलीटर में, ठीक है। A small bottle of sanitiser, अब सैनिटाइजर तो आजकल चल रहा है, छोटा बोतल अगर हम लेंगे सैनिटाइजर का तो क्या होगा, वो मिलीलीटर। और बड़े बड़े बोतल भी आते हैं, बड़े बड़े डिब्बों में भी आता है सैनिटाइजर आजकल, तो वो लीटर में आ जाएगा अगर बड़ा बॉक्स दे दिया जाए तो, है ना। और छोटा बोतल रहेगा तो मिलीलीटर में।
ठीक है, तो ऐसे ही आप अपने घर के आसपास देखिए, बहुत सारी चीज़ें आपको दिखाई देगी। आप एक अंदाज लगाइए, और यहाँ पर तो मैंने केवल एक unit लिखा, आप एक अंदाज लगाइए कि ये 200 एम एल होगा, ये 500 एम एल होगा, ये 800 एम एल होगा। इस तरह से एक अंदाज लगाने की कोशिश कीजिए। अब आगे बढ़ते हैं हम इसी में कन्वर्शन ऑफ unit, इसी Jugs AndMugs का कन्वर्शन ऑफ unit मतलब एक unit को दूसरे unit में कन्वर्ट करना, लीटर को मिलीलीटर में या मिलीलीटर को लीटर में। और इसको कन्वर्ट करने का दो तरीका है, दोनों तरीका मैं साथ साथ बता रही हूँ। एक 5 लीटर में कितने एम एल, तो बहुत आसान है, ये आपको पता है 1 लीटर में 1000 एम एल होते हैं, तो 5 लीटर में 5 इंटू थाउजेंड कितना हो जाएगा, 5000 लीटर, 5000 एम एल हो जाएगा। ये बहुत इजी है, इसमें मैं बहुत ज़्यादा इसमें जोर नहीं दे रही हूँ। 5 litre equals to 5000 M L. 7 litre एकदम इजीली आप बता देंगे 7000 एम एल। हाँ, कई बच्चे गलती करते 700 एम एल लिख लेते हैं, तो ये ध्यान रखेंगे 1 लीटर में 1000 एम एल होते हैं तो 1000 को उस नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, सीधी सीधी सी बात है। 22 लीटर इक्वल्स टू 22 के बाद कितने जीरो लगेंगे, 3 जीरो लगेंगे, 22,000 मिलीलीटर। ये तीनों क्वेश्चन तो एकदम इजी है। अब आगे बढ़ते हैं, 7000 M L equals to how many litre. अब फिर से जीरो नहीं लगाना है, अब ये छोटी unit को बड़ी unit में कन्वर्ट करना है। ठीक है, आप लोगों ने पिछले साल पढ़ा था टमाटर और कद्दू का पंगा, तो कितने टमाटर मिलके एक कद्दू को हराते हैं, 1000, है ना। तो यहाँ पर 1000 एम एल जो है 1 लीटर के बराबर है, वैसे 7000 एम एल जो हो जाएगा वो 7 लीटर के बराबर हो जाएगा। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन है 6500 M L equals to how many litre. ध्यान दीजिए यहाँ पर मैंने मिलीलीटर के लिए कोई कॉलम नहीं छोड़ा है, तो इसमें यहाँ आपको इसको डेसिमल में लिखना पड़ेगा 6500 एम एल, मतलब यहाँ पर आप देखिए ये इसको टू पार्ट में आप बांटिए तो 6000 M L, M L and 500 M L, ये दो भाग में बट गया। अब दो भाग में बट गया, 6000 एम एल का मतलब हो गया 6 लीटर। अब 500 एम एल को आप केवल 500 एम एल भी लिख सकते हैं, या फिर इसी को हम आगे देखते हैं, इन दोनों को एक साथ लिखेंगे तो आप सिंपली लिखेंगे 6.5 लीटर। इस चीज को भी आप ध्यान रखेंगे। और ये कैसे आया इसके लिए भी हम यहाँ पर इस तरह से कर सकते हैं। 6500 एम एल है तो इसको देखिए 6500 को सीधा सीधा 1000 से डिवाइड कर दीजिए। क्यों? क्योंकि छोटी unit को जब बड़ी unit में कन्वर्ट करते हैं तो डिवाइड करना पड़ता है, और आप लोगों को पता है ये दो ज़ीरो डायरेक्ट कट जाएगा और इस जीरो के कारण एक डेसिमल लगा देंगे यहाँ पे 6.5 लीटर। ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए बड़ी चीज़ है, लेकिन आपके कोर्स में है बेटा। हाँ, तो 6.5 लीटर, अगर आपको थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है तो मेरा डेसिमल पार्ट 9 आप लोग जरूर देख लीजिएगा। फिर इसी तरीके से आप 22,500 एम एल है तो उसमें कितने लीटर है, कितने मिलीलीटर है, ये पूछ रहा है। तो सीधी सीधी बात है, जो आपका लास्ट का 3 डिजिट है वो मिलीलीटर का होता है 500 एम एल, और जो बाकी बच रहा है वो लीटर हो गया 22 लीटर। तो 22 लीटर और 500 एम एल। वैसे ही आप डायरेक्ट कन्वर्ट कर सकते हैं, लास्ट की 3 डिजिट को मिलीलीटर में ले लीजिए। अब 050 है तो यहाँ पे 50 कर लीजिए, जीरो सामने 0 का कोई मतलब नहीं है, और ये हो गया 15 लीटर, 15 लीटर 50 मिलीलीटर। ठीक है, चाहे तो आप 15 लीटर को आप कन्वर्ट करके भी देख सकते हैं, यहाँ पर इसको आप दो पार्ट में बांट के भी देख सकते हैं। जैसे अगर आप अभी भी कंफ्यूजन लग रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा एक शॉर्ट में बता रही हूँ, हालांकि आपको करना पूरा डायरेक्ट ही है। 15,050 एम एल, जैसे इसको आप पहले दो पार्ट में बांटिए, किस तरह से आपने बांटा, 15,000 प्लस 050, ये दोनों एम एल में कन्वर्ट हो गया। और फिर यहाँ पर देखिए 15,000 एम एल का मतलब कितना हो जा रहा है, 15,000 एम एल इक्वल्स टू आपको मिल गया 15 लीटर, और ये 050 मतलब कि ये 50 मिलीलीटर। ठीक है, तो आप फिर से देखिए 15,050 एम एल, इसका मतलब हो गया 15,000 एम एल प्लस 50 एम एल, तो 15,000 एम एल आपका कन्वर्ट हो गया 15 लीटर में, और 50 एम एल जो हो गया वो 50 एम एल के रूप में आ गया। तो इस तरह से 50,000 ये इन दोनों का आपने एक साथ मिला लिया तो ये आंसर आ जाएगा 50 लीटर प्लस 50 मिलीलीटर। यहाँ पर आंसर आएगा 15 लीटर एंड 50 मिलीलीटर। ठीक है, इसी तरीके से आप इसका बताइए, यहाँ पर केवल लीटर में कन्वर्ट करना है। आप 3 डिजिट के पहले में सीधा सीधा डेसिमल लगा लीजिए 9.020 लीटर। ठीक है, और 5.20 लीटर बोल रहा है, उसको लीटर और मिलीलीटर में कन्वर्ट करने बोल रहा है, तो 5 लीटर और 20 मिली, सॉरी, अब इसको तीन, यहाँ पर डेसिमल के बाद आपको 3 डिजिट लगानी है, तो यहाँ आपका आ जाएगा 200 एम एल। ठीक है, तो ये थोड़ा सा आपके लिए कंफ्यूजिंग है क्योंकि डेसिमल से आप लोग बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं हैं, लेकिन आप लोग इसको करिए ज़रूर, क्योंकि अभी आपका अल्टरनेटिव एकेडमिक कैलेंडर में भी आपका डेसिमल की बात कही गई है। तो इसको देखिए 5 लीटर 200 मिलीलीटर। ठीक है, यहाँ पर क्योंकि 3 डिजिट में आपको कन्वर्ट करना है मिलीलीटर को।
या फिर आप सीधा सीधा इसको देखिए 5.2 point two into thousand कर दीजिए, उतना मिलीलीटर होता है। तो अब इसमें 5.2 को थाउजेंड से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया, ये तीन जीरो तो आपने लगा दिया और एक डेसिमल के कारण ये जीरो कट गया, आपका कितना आ गया 5200 ml। और 5200 ml का मतलब हो गया 5 लीटर एंड 200 मिलीलीटर। ठीक है, अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, टोटल कैपेसिटी आपको निकालना है। इसका 200 ml, 200 ml, 200 ml, कितने ml हो गए, 600 ml। ये बहुत सरल हो गया है ना, अभी तक मैडम ने कहाँ कहाँ इधर उधर का दे दिया और अब एकदम से सरल हो गया, तो 600 ml। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जा रहा है यहाँ, अगला क्वेश्चन देखिए, how many times a jug of 2 litres can be poured in a bucket of 24 litre capacity to fill it completely. अब देखिए ये 2 लीटर के जग को पूरा भरिए और इस बकेट में पानी डालते जाइए तो कितनी बार आपको 2 लीटर का पानी डालना पड़ेगा। तो आपने एक बार डाला 2 लीटर, फिर दूसरी बार डाला 4 लीटर, तीसरी बार डाला 6 लीटर, तो ऐसे करके काउंट करने के बजाय आप सीधा सीधा क्या करेंगे, 24 लीटर डिवाइडेड बाई 2 लीटर कर लीजिए, 24 डिवाइडेड बाई 2 तो कितना आ गया 12। तो 12 टाइम्स आपको यहाँ पर इस जग से पानी इसमें डालना पड़ेगा। तो ये जो 24 लीटर कैपेसिटी वाला जो बाल्टी है वो पूरी तरह से भर जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से और भी क्वेश्चंस हम लेकर आएंगे अगले पार्ट में। अभी पहले इन्हीं क्वेश्चंस को और ध्यान से देखिए, बार-बार बनाइए और बार-बार कोशिश कीजिए, तब आपका, आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। ठीक है, ओके, थैंक यू।